हलो गुड मॉर्निंग ओल आप यू सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार मैं विवेक कुमार यूवी कंपेटिशन चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों रोजाना की तरह मैं लेकर हजी रून डेली करंटा पेर्स जी के जो कि आपका हिंदी और इंग्लिश लेंग्वेज में अपडेट्स हैं मेरे प्यारे साथियों आज 2 अप्रेल बलिदान दिवस्की आप सभी को आर्दी बदाई और 2 अप्रेल 2019 के करंटा पेर्स के साथ यदि आपने हमारा चैनल यूवी कंपेट्सन सब्क्राइब नहीं किया है तो यूवी कंपेट्सन चैनल को सब्क्राइब करें और साथी बैल आइकन दबाना ना भूले जिससे आपको हमारे द्वारा दिये गए अप्डेट्स के नॉटिपिक्सन मिलते रहे इसके साथ यह दिया आप राजस्तान जी के और मेकेनिकल इंजिनेरिंग पढ़ने की इच्छा रखते है तो उसके लिए अनकेडमी एप पर मुझे फोलो करें आनकेडमी एप पर फोलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आए शुरू करते हैं आज के मुखे समाचार सबसे पहले बात करते हैं नैशनल न्यूज राष्टे समाचारों की The Indian Space Research Organization, ISRO, has launched a Defense Intelligence Satellite, IMI-SAT, in its 47th Polar Satellite Launch Vehicle, PSLV, mission, along with 28 other customer satellites, on board the advanced PSLV C-45 rocket. The PSLV C-45 was launched from ISRO's Satish Dhawan Space Center in Sriharikota. It is the first time ISRO is launching satellite in three different orbits, along with that the PSLV C-45 launch vehicle is also the first PSLV rocket to use for strap-on motors. बारतिय अंतरिक चनुसंदान संगठन ISRO ने अपने 47-वे धुरुए उपग्रे प्रचेपन यान mission में 99 PSLV C-45 rocket द्वारा 28 अन्य ग्राक उपक्रों के साथ एक 99 खुप्या उपग्रे एमिसेट लॉंच किया है. PSLV C-45 को ISRO के स्रीहरिकोटा के 37-वन इस्वेस सेंटर से लॉंच किया गया था. ऐसा पहली बार हुआ है जब ISRO ने तीन अलग-अलग कच्छाओं में उपग्रे लॉंच कर रहा है. इसके साथ ही PSLV C-45 लॉंच बहान चार स्ट्रेप ओन मोटरस को उप्योग करने वाला पहला PSLV rocket भी है. Next, Garden Reach, SIP Builders and Engineers Limited, GRSE become the first Indian shipyard to build and deliver 100 worships. GRSE Chairman and Managing Director, Rear Admiral Retired VK Saksena formally handed over the 100 worship in LCU L56 to the Indian Navy. Garden Reach, SIP Builders and Engineers Limited, 100 युदपोत बनाने और वित्रित करने वाला पहला बारत्य सिप्याड बन गया है. GRSE के अध्यक्च और प्रबंद ने देशक Rear Admiral VK Saksena ने उपचारिक रूप से भारत्य नोसेना को सौवा युदपोत इस आई-एन-L-C-U-L 56 सौपा है. Next बात करते हैं, International Use अंतराष्टे समाचारोगी. Tesla has developed its largest power storage system in Asia at Osaka train station in Japan to reduce energy demand and provide emergency backup. Power to train in Japan, it was launched in partnership with Kintansu, a railway operator in Japan's Osaka, 7 MW hours system is its largest energy storage project in Asia and the fourth largest in the Greater Asia Pacific region. Tesla ने उर्जा की मांग को कम करने और जापान में टेनों के लिए आपात कालीन बैकप सक्ती प्रदान करने के लिए जापान में ओसाका train station पर Asia में अपनी सबसे बड़ी बिजली बंडारन प्रणाली विक्सित की है. इसे जापान के ओसाका में एक railway operator किंटसू के साथ साजेदारी में लौंच किया गया था. Tesla ने कहा कि 7 MW गंटे प्रणाली एसिया में इसकी सबसे बड़ी उर्जा बंडारन परियोजना है और एसिया प्रसान चेत्र में 34 सबसे बड़ी परियोजना है. नेक्स्ट बात करते हैं appointment's न्यूक्तियों की executive director of ICICI bank विजिया चंदोक हैज बीन appointed as MD and CEO of ICICI securities a subsidiary of ICICI bank he will success तिलपा नवल कुमार he joined the ICICI group in 1993. UCI e se bank kayש office निदिशक विजय चंदोख को IC ICI bank की साय कमपणी IC ICI s neste I'm d asmr punishment कांपनी की जाए यह ु जाने सिर्पा नवल erre इस्तान वे इस्तान लेंगे वे उन्नी सोग्रान में IC ICI में सामिल हुए थे नेक्स्ट मनूज Sut Tradacy Sonny 2 sch Geneva Team master chief executive officer CEO सानी हैज बीकम वर्किंग अलोंगसाइड दे आउटगोइंग सीयो डैविट रिचार्ड़सन पॉर दे लाश्ट सिक्स वीक्स तो एंशूर ए स्मूर्ट ट्रांजिक्शन विदिन दे ओर्गिनिजेशन मनुस आनी ने अंतराष्टे किर्किट परिशद के मुख्य कारेकारी अधिकारी के रूप में पदवार समाला सावनी पिछले छे सब अपतों से संगठन में एक सुगम परिवर्तन सुनेशित करने के लिए निवर्तमान सीओ डेविड रिचर्डन के साथ कार्य कर रहे थे नेक्स्ट एंटी ग्राफ्ट लॉयर जुजाना केपटोवा वन श्लोविक क्याज प्रेसिदेंशिल एलेक्शन मेकिंग हर दे कंट्रीच फर्स्ट पीमेल हैड अप स्टेट प्रेसिदेंशिल एलेक्शन मेर्ण सीओ अप स्टेट लॉयर जुजाना केपटोवा ने श्लो वाक्या का राष्टेपती चुनाव जीता है इससे वे देश की पहली महिला प्रमुक बन गई है राजजिती में नहीं 45 वर्से केपटोवा ने अधिक राजनितिक रूप से जानकार यूरोपिया यूक्त मारोस सैफ को विच के 41.7% मतों के सामने अठावन.3% मत प्रात किये नेक्स्ट बात करते हैं बैंकिंग निए बैंकिंग समाचारों की मारे को विचि पैंग करता है अधिक नेकन». The MERS entity would also receive 5,042 करोड रुपीज फंड इंफ्यूजन फ्रॉम्ड फ्रॉम्ड विजया बैंक और देना बैंक का बैंक और बड़ोधा में समावेशन प्रभावी हो गया है और पूर्वे दोनों की सभी साखाय बीयोबी की साखाव के रूप में कारे करेंगी विले की काई को सरकार से 5,042 करोड रुपे का फंड प्राप्त होगा Next, The Reserve Bank set the average base rate to be charged from borrowers by non-banking financial companies NBFCs and microfinance institutions MFIs at 9.21% for the first quarter of the next fiscal April-June Reserve Bank ने अगले वित्य वर्स अप्रेल जून की पहली तिमाई में गयर बैंकिंग वित्य कंपनियों NBFC और सुक्षम वित्य संस्तानों MFIs द्वारा उदार करताओं से वसुल की जाने वाली औसत आदारदर को 9.21% पर निर्दारित किया है नेक्स बात करते रेक्सें रेइंकोर रेइंकोर रेपोर्स की ए रेपोर बाइ ऑपन सिंगनल विचि नेम्ड़ अज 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 अचिगनल उट्ट इस पर जोलबिलिटी रवेल्स दैपर जोलबिल इंडिया 50 largest cities आउट ओफ फिप्टी सिंटी धनबाद विचिज अलसो नौन एज दा कोल केपिटल अप इंडिया हैस दा हाइएस्ट फॉर्जी अवलिबिलिटी ओप 95.3 परसेंट फॉलोड बाइ राची विच हैज 95 परसेंट ऑफ दे फॉर्जी अवलिबिलिटी ओपन सिग्नल की ओपन सिग्नल हो टैश्ट सिटी फॉर्जी अवलिबिलिटी के रूप में नामित एक रिपोर्ट से भारत के 50 सबसे बड़े सहरों में फॉर्जी उप्लब्ध का पता चलता है पचास सहरों में से बाएकी कोहला राजधानी के रूप में जाना जाने वाला धनबाद, जोकि राची में है, तो सब से अधिक, पिचाण में 0.335 फोरजी उपलबता है, इसके बाद, राची में, पिचाण में 0.45 फोरजी उपलबता है, नेक्स्ट बात करते हैं स्पोर्स न्यूज खेल समाचारों की स्वीजर लेंड रोजर फैडर डिपीटेड यूएसे जोन इनर इन स्टेट सेट्स तो लिप्ट हीज वन अंडर फस्ट कैरियर टाइटल एट दे मियामी ओपन स्वीजर लेंड के रोजर फैडर ने यूएसे के जोन इसनर को सीधे सेटों में हराकर मियामी ओपन में अपने कैरियर का 101 वा किताब जीत लिया है फैडर अब केवल अमेरिका के 109 कैरियर एकल किताब विजेता जीमी कोर्नर से पीछे है बात करते लास्नीव सौथ कोरिया इपिटेड इंडिया इन दे पैनल्टी सुटाउट इन पाइनल एक्टाउट सुटान अजलांशा कॉप पैनल में भारत को पैनल्टी सूट आउट में हराया है सत्रवी रैंक वाले दक्षिनी कोरिया ने वर्ल्ड नम्बर पांच भारत को हराकर मलेशिया के इपो में अजलान सा स्टेडियम में आयोजित सुल्तान अजलान सा कोहकी कब जीत लिया है भारत विनियमन समय के एक एक से समाप तोने के बाद पैनल्टी सूट आउट में चार दो से मैच हार गया है तो मेरे प्यारे साती हो यह ते आज के मुक्के समचा जो कि आपका करेंट अपेर से सभी एक जाम्स के लिए इंपोर्टेंट है तो प्लीज लाइक, कमेंट, सेर और सब्सक्राइब यूवी कंप